हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम एक्सक्रीशन के बारे में पढ़ेंगे। किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म में बहुत सारे ऐसे टॉक्सिक वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं जिन्हें बॉडी से निकालना जरूरी होता है, इसे ही एक्सक्रीशन कहते हैं। लेकिन आखिर ये वेस्ट प्रोडक्ट या टॉक्सिक प्रोडक्ट आते कहाँ से हैं? हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म में बायोकेमिकल रिएक्शंस होती हैं लाइफ सर्वाइवल के लिए। ये बायोकेमिकल रिएक्शन कौन करता है? ये बायोकेमिकल रिएक्शन सेल्स करती हैं लाइफ सर्वाइवल के लिए। बायोकेमिकल रिएक्शन में जैसे फोटोसिंथेसिस, रेस्पिरेशन, डाइजेशन, इन बायोकेमिकल रिएक्शन के कारण ही कुछ टॉक्सिक और वेस्ट प्रोडक्ट निकलते हैं जिन्हें बॉडी से रिमूव करना बहुत जरूरी है। So the removal of waste product from an organism is called excretion. आज इस वीडियो में हम एक्सक्रीशन इन Plants के बारे में पढ़ेंगे। Plants में दो तरीके के वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं, एक गैसियस फॉर्म में और एक अदर फॉर्म में। गैसियस फॉर्म में वेस्ट प्रोडक्ट फोटोसिंथेसिस और रेस्पिरेशन में निकलते हैं। फोटोसिंथेसिस में वेस्ट प्रोडक्ट के फॉर्म में ऑक्सीजन बाहर निकलती है स्टोमेटा से और रेस्पिरेशन में carbon dioxide and water vapour stomata से बाहर निकलती है। ये दोनों ही चीज़ें रेस्पिरेशन में carbon dioxide and water vapour और फोटोसिंथेसिस में ऑक्सीजन, ये दोनों ही वेस्ट प्रोडक्ट हैं Plants के लिए जो कि बाहर निकल जाते हैं स्टोमेटा से। दूसरे वेस्ट प्रोडक्ट भी प्लांट से निकलते हैं और वो निकलते हैं shedding of leaves, peeling of bark and falling of ripen fruit, इनके फॉर्म में ये बाहर निकल जाते हैं। कुछ दूसरे वेस्ट प्रोडक्ट भी होते हैं जो कि Plants अपने चारों तरफ उनको गिरा देता है और वो लैंड की फर्टिलिटी को बढ़ाने में हेल्प करते हैं। तो इस तरीके से प्लांट से वेस्ट प्रोडक्ट एक्सक्रीट हो जाते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम excretion system in human being के बारे में पढ़ेंगे। देन तब तक के लिए थैंक यू।